हेलो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स से पहले हमने अपना कवर किया टॉपिक कि कौन-कौन से वायरस हमारे, अ, सामने, हमारे ऑल राउंड द प्लेसेस हैं कंप्यूटर के। नेक्स्ट हमारा टॉपिक ये है कौन सी वेज हैं जिनकी बेसिस पर वायरस स्प्रेड होता है, Computer virus. फर्स्ट है फ्लैश ड्राइव्स, नेक्स्ट है internet downloads, computer networks and email attachments. सबसे पहले ये पढ़ते हैं कि क्या कौन सी वजूहात हैं, कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनके थ्रू आप देखते हैं अपने पीसी में viruses. Students, virus, computer virus एक फ्लू है, फ्लू की तरह वायरस है जो एक पीसी से, वन डिवाइस से अनदर डिवाइस में आता है, which directly came from one device to another, और इस तरह से वाइस वर्सा। आप देखते होंगे कि एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में जब मुंतकिल होगा, ट्रांसफर होगा, तो थर्ड डिवाइस में भी ऑब्वियसली स्प्रेड होगा। अब ये ऑब्वियसली यहां से तो हमें पता चल गया कि ये आउटसाइड जो है एनवायरनमेंट से क्रिएट होते हैं सारे के सारे। होते किस तरह से, हम ये देखते हैं। एक आपके पास है फ्लैश ड्राइव्स, यूएसबी। यूएसबी एक ऐसी डिवाइस है जिस पे आराम से आपके मालवेयर्स और वायरसेस जिसको अफेक्ट कर सकते हैं। एक कंप्यूटर डिवाइस है जिसमें वायरस स्प्रेड है। अब वो करेगा क्या, अगर आपने अपनी फ्लैश ड्राइव जो है प्लग इन की है तो उसमें वो बिल्कुल ठीक थी फ्लैश ड्राइव, तो उसमें अपना वायरस कन्वर्ट कर देगा। क्या करा, रेप्लिका कर देगा। रेप्लिका करेगा तो एक फ्लैश ड्राइव, यूएसबी ड्राइव या सीडी ड्राइव, उसके अंदर भी एक वायरस ट्रांसफर हो गया। अब जब फ्लैश ड्राइव दूसरे कंप्यूटर में ट्रांसफर होगी, आया कहां से, वो कंप्यूटर जो अफेक्टेड था, that computer जो अफेक्ट था पहले से वायरस से, उसके थ्रू यूएसबी ड्राइव में आपके आया और फिर यूएसबी ड्राइव ने आगे स्प्रेड करा इस वायरस को। कैसे करा कि यूएसबी दूसरे कंप्यूटर प्लग इन हुई और उसको वो कंप्यूटर बिल्कुल ठीक था विदाउट एनी इफेक्ट, लेकिन जब ये डिवाइस, यूएसबी डिवाइस उसमें प्लग इन हुई तो इसने वायरस स्प्रेड कर दिया उस पीसी में। और हुआ क्या उस पीसी का कि उसमें डिफरेंट एप्लीकेशंस खुद ब खुद खुलने लग गई उसके थ्रू। और ये भी हो सकता है फ्लैश ड्राइव्स के थ्रू कि आपका जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट था वो हैक हो सकता है या डिलीट हो सकता है, जिस तरह से हमने पहले पढ़ा। नेक्स्ट है इंटरनेट डाउनलोड्स।
स्टूडेंट्स, आपने इससे पहले पढ़ा कि इंटरनेट का जो इशू है वो पहले भी हम देख चुके हैं कि वायरस इंटरनेट के थ्रू आता है। कुछ ऐसी एप्लीकेशंस, ये सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस होती हैं जिनको आप डाउनलोड करते हैं, आप डाउनलोड करते हैं लेकिन वो सेफ सिक्योर नहीं होती हैं, उसी वजह से आपके पीसी में या कंप्यूटर डिवाइसेस, डिवाइसेस में जो है वायरस आप देखते हैं। और ये बहुत ज़्यादा डेंजरस भी है क्योंकि हैकर्स इसी के थ्रू एक्सेस करते हैं आपके डिवाइसेस पर। जो वायरस होता है इंटरनेट का वो एक्सेसिबल बहुत आसान है कि इंटरनेट के थ्रू हो सके। इंटरनेट एक वर्ल्ड है, सही इंटरनेट, जिसके थ्रू आप किसी भी डिवाइस को एक्सेस कर सकते हैं, बशर्त ये कि आपका पीसी अफेक्टेड हो या उसकी सिक्योरिटी स्लो हो। तो इंटरनेट डाउनलोड सबसे बड़ी एग्जांपल है कि आप कोई भी एप्लीकेशन है आपके पास, वो एक वायरस से अफेक्टेड है, वो किसी पीसी में इंस्टॉल होगा तो वो मैस क्रिएट कर देगा पीसी के अंदर। वो जो भी आपकी डाउन-, डाउनलोड से जो डॉक्यूमेंट्स थे, जो डेटा था आपका, इंस्टॉल इंफॉर्मेशन थी, वो सारी आपकी लीक हो सकती हैं या तो डिलीट हो सकती हैं, इरेज हो सकती हैं खुद ब खुद। तो ये सबसे बड़ा आपके लिए डिसएडवांटेज था इंटरनेट डाउनलोड का। नेक्स्ट है कंप्यूटर नेटवर्क्स। स्टूडेंट्स, जो भी नेटवर्क्स हैं, अभी आपने पढ़े भी हैं इससे पहले भी, तो कंप्यूटर के जो भी नेटवर्क्स होते हैं उनकी बेसिस पर भी हो सकता है। जैसे मैंने बताया कि एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस में आपका वायरस कन्वर्ट होता है, तो इसी तरह से एक नेटवर्किंग डिवाइस है कंप्यूटर की, स्विच या राउटर ले लें, उसके थ्रू मैंने आपको एक बताया था, बसेस बताई थी, तो टोपोलॉजीज, तो रिंग टोपोलॉजी है, एक हब है बीच में और ये पीसी कनेक्ट्स हैं इसके साथ। अगर कंप्यूटर नेटवर्क इस डिवाइस में जो स्विच है इसमें अगर वायरस आ जाता है तो होगा क्या कि इस पीसी में भी स्प्रेड होगा, इसमें भी होगा, इसमें भी होगा, इसमें भी होगा। तो ये आपको नजर आया कि किस तरह से नेटवर्किंग डिवाइसेस में भी वायरस आ सकता है। सही है। लास्ट है ईमेल अटैचमेंट्स। ईमेल अटैचमेंट्स में यह होता है कि हैकर्स जो होते हैं वो वायरसेस को अटैच रखते हैं अपने पास, और जब आपके पास ईमेल आती है तो वो वायरस कुछ इस वे में होता है, या तो रेप्लिका हो जाता है, सही है, जो वॉर्न मैंने आपको बताया था, वॉर्न के थ्रू वो लोग अपने पास सेव कर सकते हैं सारा का सारा आपका डॉक्यूमेंट जो आपने रिसीव करा है, या तो ये कर सकते हैं कि ईमेल के थ्रू आपके पीसी को डिस्टर्ब कर सकते हैं, जो भी डॉक्यूमेंट्स थे उनके अंदर, अ, एक डिस्टॉर्शन क्रिएट कर सकते हैं जिससे आपका डॉक्यूमेंट सारा डिलीट हो सकता है, लॉस हो सकता है। तो ईमेल अटैचमेंट एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू, अ, हैकर्स जो हैं वायरस डालते हैं। तो स्टूडेंट्स ये कुछ वेज थी हमारी जिसके थ्रू वायरस आपके सिस्टम्स में कन्वर्ट होता है। एंड I hope आप स्टूडेंट्स को बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।